केंदरी विश्य विद्याले की स्तापना को लेकर कॉंग्रेस एक जूट नजर नहीं आ रही है। ग्यापन भी बेजा है। हमारी लड़ाई है, हमें खुद लड़नी है, मिसाखियों के सहारे हमने समझते के कोई जंग जीती जा सकती है, कोई जोड जीती जा सकती है। तो आप इसको पार्टी में गुटवाजी के तोर पे नहीं देखते हैं, जहां पार्टी के परदेशा धर्षका, सीउ को लेकर कुछ और ब्यान है और बाकी कुछ और कह रहे है। सुदीर शर्मा ने कहा कि धरम विश्याला के विधाय का किशन कपूर को इसलिए मंतरी बनाया गया है ताकि केंद्री विश्य विद्याले का मामला दबा रहे। इससे पहले किशन कपूर 2007 में भी मंतरी रहे थे, तब उन्होंने कुछ नहीं किया था। सुदीर शर्मा ने कहा कि भाजपा सरकार नहीं चाहती है कि सेंटरल यूनिवर्स्टी का निर्वान धरम शाला में हो। उन्हेंने कहा कि प्रदेश के मुख्यमंत्री का ब्यान आया है कि दो महीने के अंदर भूमी स्थानांतरन कर सेंटरल युनिवेस्टी का शिला न्याज किया जाएगा नमारी ये मांग है महामें इसे कि जो देहरा की जमीन है वो बर्ड सेंटरी के साथ लगती हुई तो उन्हों ही जमीने जो है वो सेस्मिक जोन फाइव में हैं धर्मशाला में जमीन का चैन हो गया सारी अपचारिक ताएं उसकी होई आज क्या कारण है कि सरकार बदलते ही जो ह यह कहा जा रहा है कि तो नहींने में धेरा में शिलान्यास हो जाएगा और धर्मशाला के बारे में खामुश यहां पर तो यह भी लोग कह रहे थे कि जब वर्तमार मंतरी मंडल का गठन हुआ तो जो स्कानिय विधाय का उनका नाम नहीं था केंद्रिय विश्विद्याले की कि एवज में मंतरी मंडल ले आये और उसको भूल गए अपनी प्रात्मिक्ता से और इसलिए उन्होंने एक बार भी मुखर होकर कि इस बात को नहीं उठाया जब से सरकार का गठन हुआ है जब यह पता चला कि आज यहां कॉंग्रेश क्या पंदेगी धरमशाला के इस मुद्ध को उठाने में कपूर नाकाम रही है उन्होंने का कि कपूर ने जो आरोप लगाये हैं कि धरमशाला के प्रेटन को बेजनाथ ले जाया गया इस पर सुदीर शर्मा ने कपूर से पूछा कि आप भी 20 साल से यहां पर नमाइंदे हैं तो आपने प पार पाते हैं तो कपूर सन्यास ले। पूर एक भी नहीं लगा होगा तो ये ले ले लें लेंगे नहीं क्योंकि सिर्फ ये पद की लालसा उसके चलते पहले भी उस समय के जो मुख्या मंत्री थे उनके आगे घुटने देख दिये और कहा यहां पर भूमी नहीं है। और संदे के घेरे में डाल दिया और का कि पैसों का यहां पर दूर्वियों हुआ है। और संदे के घेरे में कोई आता है तो पीमसी जो है वो आती है। मैं समझता हूँ कि इस परकार से खुद ही ऐसी भूमी काने वारे हैं जैसे खुद भी पक्ष में हूँ। आप सब्ता में हैं शरकार के अंदर आवाद उठाइए। इनकी जगा मैं हुता तो मंत्री पत्कुर्ट भुतर मार करके वापिस रोगों के बीच में आता है। और कहता कि नहीं जो हमारा हक है वो हमें नहीं मिला। सुदीर शर्मा ने कहा कि जब प्रधान मंत्री एम्स का उदगाटन करने आये थे तब कॉंग्रिस को उमीद थी कि वे इसका शेले नियाज करेंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि भाजपा को इस पर राजनिती करनी थी। शर्मा ने कहा कि धरमशाला से धीरे धीरे सब कुछ चीना जा रहा है ताकि धरमशाला का विकास ना हो सके। सुदीर ने कपूर पर तंज कस्ते हुए कहा कि कपूर जो कह रहे हैं कि नगर निगम में जो लोग काम कर रहे हैं वे बैजनात से हैं। कबूर को ये नहीं पता कि नगर निगम का कारेले अलग है और स्मार्ट सिटी का अलग कारेले है उन्हें पहले इसकी जानकरी जुटा लेनी चाहिए